नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। मैं हूं omkar chaudhary। राकेश टिकैत यहीं यानी दिल्ली में ही गाजीपुर बॉर्डर पर ही क्यों टिके रहना चाहते हैं, जबकि हरियाणा और जो पंजाब के किसान संगठन हैं, किसान नेता हैं, वो अब इस पक्ष में हैं कि अब इस आंदोलन को जारी रखने का कोई मतलब नहीं है, इसको ख़त्म कर दिया जाना चाहिए। कल भी उनकी बैठक हुई थी और आने वाले कल यानी 1 दिसंबर को भी सिंघू बॉर्डर पर बैठक होने जा रही है। संयुक्त किसान मोर्चा की ये बैठक होने जा रही है। पहले ये बैठक 4 दिसंबर को प्रस्तावित थी, लेकिन सरकार ने जिस तेजी के साथ तीनों कृषि कानून वापस लेने की प्रक्रिया को पूरा किया है और पराली जना-, जलाने के मुद्दे को अब अपराध की श्रेणी से बाहर निकाल दिया है, तो विशेषकर पंजाब के और हरियाणा के किसान ये कह रहे हैं कि जो हमारी मूल मांगे थी वो मान ली गई हैं, ये हमारी बड़ी जीत है। लिहाजा अब कोई कारण नहीं बचता है कि इस आंदोलन को आगे खींचा जाए, चलाया जाए। लेकिन राकेश टिकैत का कुछ और ही कहना है। उनका कहना यह है कि जब तक सारी मांगें पूरी नहीं हो जाती हैं, और इनकी सारी मांगें कौन सी हैं? एमएसपी की कानूनी गारंटी, किसानों पर, किसान नेताओं पर इस आंदोलन के दौरान जो मुकदमे कायम हुए हैं उनको वापस लिया जाए, जिन किसानों की इस आंदोलन के दौरान मृत्यु हुई है उनके परिवार वालों को मुआवजा दिया जाए। दो मांगें पूरी हो गई हैं जिससे पंजाब और हरियाणा के किसान और संगठन संतुष्ट दिखाई दे रहे हैं। जितने बहिष्कार के उनके कार्यक्रम चल रहे हैं उनको वापस लेने की तैयारी हो रही है। जगह-जगह जो घेराबंदी हो रही थी ख़ास तौर से हरियाणा में, उसको भी वापस लेने की तैयारी हो रही है। लेकिन राकेश टिकैत कुछ और सुर में ही बात कर रहे हैं। आज भी उन्होंने यही कहा कि ये जो आंदोलन खत्म करके घर वापसी की बातें की जा रही हैं, ये महज अफवाह है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। राकेश टिकैत ऐसा क्यों कह रहे हैं, ये मैं आपको बताता हूं। एक्चुअल में पिछले कुछ दिनों से आप इनके सुर में तलखी देख और महसूस कर रहे होंगे। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है, इनको इस बात की उम्मीद नहीं थी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक तरफा बिना इन लोगों को बातचीत के लिए बुलाए तीन कानून, तीनों कृषि कानून वापस लेने का ऐलान कर देंगे। इससे जो इनकी ईगो है वो बड़ी हर्ट हुई है। ये खुद और इनके जो प्रवक्ता हैं वो वो लगातार ये कह रहे हैं कि ठीक है, कृषि कानून वापस लिए जा रहे हैं, पर जो बाकी के हमारे मसले हैं, जो मांगे हैं, उन पर सरकार पहले हमसे बातचीत करे, यानी हमको पहले बातचीत के लिए आमंत्रित करे, आमने सामने बैठ करके बातें करें। और इनकी कोई ये भी शर्त नहीं है कि प्रधानमंत्री ही बात करें। ये चाहते हैं कि कम से कम कृषि मंत्री ही बात कर ले, लेकिन केंद्र सरकार ने ऐसा लगता है कि ये बिल्कुल तय कर लिया है 22 जनवरी के बाद कि अब इनसे बातचीत नहीं होनी है। 22 जनवरी को 11वें दौर की अंतिम वार्ता हुई थी इन लोगों से, और इनका जो रवैया था उन 11 बातचीत में वो बहुत ही खराब था, बहुत ही अराजक था, बहुत ही आपत्तिजनक था। ये लोग जाते थे, बैठक में शामिल होते थे, प्ले कार्ड निकाल लेते थे, पूछते थे मंत्रियों से, तीन काले कानून वापस ले रहे हैं या नहीं, यस और नो। जब सरकार की तरफ से कहा जाता था कि इन तीन कृषि कानूनों में काला क्या है, किसानों के खिलाफ क्या है, ये हमें समझा दीजिए, तो ये जबान नहीं खोलते थे, बात नहीं करते थे, ये नहीं बता पाए कभी भी कि इनमें किसानों के खिलाफ क्या है।
अब जिस तरीके से विपक्षी दल, विदेशों में बैठी हुई कुछ ताकतें और देश के भीतर भी देश तोड़क ताकतें इनको नचा रही थी, इनके जरिए देश को, समाज को कमजोर करने की कोशिश कर रही थी और जो प्रमुख विपक्षी दल यानी कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, अकाली दल, वामपंथी दल, इन कृषि कानूनों को लेकर के जिस तरीके से देश के किसानों को भड़काने की चेष्टा कर रहे थे और उस पर सियासी रोटियां सेकने की कोशिश कर रहे थे, तो वो साजिश तो प्रधानमंत्री ने विफल कर दी। हालांकि उनको भी क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा है, बहुत सारे लोग नाराज हुए हैं उनसे कि उनको उन 80-85% छोटे लघु सीमांत मझोले किसानों की अनदेखी नहीं करनी चाहिए थी, जिनके फायदे के लिए ये कृषि कानून बनाए गए थे। लेकिन मोदी को लगा होगा कि कृषि कानून तो दूसरी शक्ल में फिर से भी आ सकते हैं, पर इनके जरिए जो खेल खेला जा रहा है भारत को कमजोर करने का, उसको पहले विफल करना जरूरी है। तो उन्होंने तीन कृषि कानून वापस लेने का ऐलान कर दिया। उनके कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने पराली को अपराध की श्रेणी से बाहर निकाल दिया। एक बिजली बिल को लेकर के भी इनकी आपत्तियां हैं, उस पर भी सरकार ने संकेत दिए हैं कि जो इनकी चिंताएं हैं उस पर गौर फरमाएंगे। लेकिन एमएसपी की कानूनी गारंटी देना और मुकदमे वापस लेना जो हजारों की संख्या में है, ये केंद्र सरकार के लिए छोड़ दीजिए। कोई भी सरकार, किसी भी पार्टी की सरकार केंद्र में होगी तो उसके लिए आसान नहीं है। क्यों? क्योंकि हत्या के मामले भी हैं, सामूहिक बलात्कार के मामले भी हैं, इसके अलावा अंडरटेकिंग तोड़ने के मामले भी हैं, हिंसा के, आगजनी के मामले भी हैं और दूसरी गंभीर धाराओं में भी मुकदमे दर्ज हैं। अब इसमें जो पेंच है वो जरा समझने की जरूरत है। इसमें पेंच ये है, और ये मैंने करीब करीब चार पांच महीने से मैं लगातार अपने वीडियो में ये बात कहता भी आया हूं, समझाता हुआ भी आया हूं। पेंच इस पूरे आंदोलन में और इन मुकदमों के कायम होने में ये है कि बड़ी चालाकी से और बड़ी समझदारी से जो पंजाब की लीडरशिप थी, किसान संगठनों के नेता थे, उन्होंने गुरनाम सिंह चढ़ूनी और राकेश टिकैत को आगे कर दिया। और ये सिलसिला जनवरी 2021 में ही शुरू हो गया था, 28 जनवरी के बाद ही शुरू हो गया था, जब राकेश टिकैत गाजीपुर बॉर्डर पर रोए थे कैमरों पर। आंदोलन तो वहीं समाप्त होने वाला था, क्योंकि उस दिन इनकी गिरफ्तारी का और जितने वहाँ आंदोलनकारी थे उनको अपने घर भेजने का पूरा बंदोबस्त योगी और मोदी सरकार ने कर रखा था। लेकिन ये कैमरों पर रो पड़े और इन्होंने भारतीय जनता पार्टी के एक एमएलए पर आरोप लगाया कि वो अपने साथियों के साथ, किसानों के साथ मारपीट करने के लिए पहुंच गए हैं, टेंट उखाड़ने के लिए पहुंच गए हैं, अब हम ये आंदोलन खत्म नहीं होने देंगे। और उसके बाद राकेश टिकैत को धीरे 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 मीडिया ने, दिल्ली के लुटियन मीडिया ने हीरो बनाया। और जो पंजाब की लीडरशिप थी किसान संगठनों की, उन्होंने भी इनको और एक दूसरे बड़बोले नेता जो हरियाणा से ताल्लुक़ रखते हैं, गुरनाम सिंह चढ़ूनी, उनको आगे कर दिया कि आप अब इस आंदोलन को एक तरीके से लीड करिए। रोजाना जो भाषण देने थे, रोजाना जो वक्तव्य देने थे, जो दूसरी तमाम चीज़ें होती हैं वो सब, और ये उनके उकसावे पर या जो माहौल बना था उसमें उसकी रो में आकर के नित्य नए उकसाने वाले, भड़काने वाले बयान देना शुरू कर चुके थे। और उसके बाद जितनी घटनाएं हुई हैं, चाहे लाल किले पर हुई है, आईटीओ पर हुई है, जो अंडर के टेकिंग तोड़ी गई थी गणतंत्र दिवस पर वो, इसके अलावा सिंघू बॉर्डर पर, टीकरी बॉर्डर पर जो जो कांड कर्म कांड हुए हैं, यहाँ तक कि लखीमपुर खीरी और धरना स्थलों पर भी अलग-अलग जगहों पर, हरियाणा में तो बहुत ज़्यादा मुकदमे दर्ज हुए हैं। जगह-जगह इन्होंने मंत्रियों को काले झंडे दिखाए हैं, उग्र प्रदर्शन किए हैं, उनकी गाड़ियों पर भी प्रहार किए हैं, तो बहुत सारे मुकदमे कायम हुए हैं। अब हालत ये है कि कुछ मामलों को अगर छोड़ दें जो पंजाब की लीडरशिप पर भी दर्ज हैं, तो अधिकांश मामले हरियाणा की लीडरशिप, हरियाणा के उग्र किसान नेताओं या उनके कारिंदों और जो राकेश टिकैत के करीबी समर्थक हैं उनके खिलाफ दर्ज हुए हैं।
अब राकेश टिकैत कह रहे हैं कि इन मुकदमों को साथ लेकर के तो हम वापस घर नहीं लौटेंगे। तो आप समझ रहे हैं कि मूल चिंता क्या है? मुझे लगता है एमएसपी एक बहाना है। एमएसपी पर कानूनी गारंटी एक बहाना है। असली चिंता इनकी है ये मुकदमे, जिनको भुगतते भुगतते, अदालतों के चक्कर काटते काटते, जमानत लेते लेते इनकी उम्र बीत जाएगी। और ये चाहते हैं कि ये मुकदमे यहीं खत्म हो। तो कृषि मंत्री ने कह दिया था कि राज्य सरकारों को तय करना है, वरीयता के आधार पर, गंभीरता के आधार पर तय करना है, कौन मुकदमे कितने गंभीर हैं, किन मुकदमों को वापस लिया जा सकता है। 144 तोड़ने को लेकर पर जो लगती हैं धाराएँ वो वापस लिए जा सकते हैं, लिए जाते रहे हैं। लेकिन अगर मारपीट हुई है, अगर आगजनी की है, तोड़फोड़ की है, सरकारी संपत्ति को जलाया है, नष्ट किया है, उनको बहुत बड़ी क्षति पहुंचाई है, अगर बलात्कार हुए हैं, अगर आगजनी हुई है, किसी भी तरह की हिंसा हुई है, तो ऐसे मामले वापस कैसे लिए जा सकते हैं? ये संकेत केंद्रीय कृषि मंत्री ने दे दिए थे। तो राकेश टिकैत जो अभी अड़े हुए हैं और यहाँ टिके रहना चाहते हैं गाजीपुर बॉर्डर पर, उसकी वजह यही है। और ये बार-बार जो कह रहे हैं कि केंद्र सरकार को हमसे बात करनी चाहिए, वो इसीलिए बातें कर रहे हैं कि जब मिलेंगे, मीटिंग होगी, तो आमने सामने बैठ कर के केंद्रीय कृषि मंत्री से ये कह सकेंगे, उन पर प्रेशर बिल्डअप कर सकेंगे कि ये सब मुकदमे वापस लिए जाएं। दूसरे, ये चूंकि लगातार बयानबाजी करते आ रहे हैं कि जितने भी किसान इस आंदोलन के दौरान मरे हैं उनके परिवारजनों को मुआवजा दिलवाएंगे, तो ये उस फ्रंट पर भी कुछ ना कुछ समाधान चाहते हैं। और यही वजह है कि पंजाब लीडरशिप, पंजाब की लीडरशिप किसानों की और हरियाणा की जो लीडरशिप है वो मुकदमों को लेकर के इतनी चिंतित नहीं है, क्योंकि उन पर इतने ज़्यादा मुकदमे नहीं हैं, उनके लोगों पर इतने ज़्यादा मुकदमे नहीं हैं। लेकिन ये चिंतित हैं, ये परेशान हैं, जेल जाने से डरे हुए हैं। इसलिए इन मुद्दों को लेकर के कि आंदोलन कब खत्म किया जाए, कैप्टन अमरिंदर सिंह हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर से मिले, उसके बाद पत्रकारों ने बात की उनसे, तो उन्होंने कहा कि 4 दिसंबर को ये आंदोलन खत्म हो जाना चाहिए। मेरी, मेरा संपर्क है इन लोगों से, आंदोलनकारियों से। इसका मतलब ये है कि जो पंजाब की लीडरशिप है किसानों की, वो 4 दिसंबर को या 4 दिसंबर से पहले आंदोलन खत्म करके अपने घरों को लौटना चाहते। लेकिन राकेश टिकैत घबराए हुए हैं, डरे हुए हैं। ऊपर ऊपर से चाहे जितने बढ़ चढ़ करके बयान देते हों, लेकिन उनको पता है कि अगर इन आंदोलन के दौरान दर्ज मुकदमों को वापस लिए बिना ये आंदोलन खत्म हो गया तो उनकी और उनके समर्थकों की क्या हालत होने वाली है। इसलिए ये आंदोलन यानी गाजीपुर वाला आंदोलन अभी कुछ और समय तक जारी रहे तो किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए। हालाँकि ये देखना भी बड़ा दिलचस्प होगा कि टीकरी बॉर्डर और सिंघू बॉर्डर, टीकरी बॉर्डर पर ज़्यादातर हरियाणा की लीडरशिप है, सिंघू बॉर्डर पर ज़्यादातर पंजाब की लीडरशिप है। वो अगर आंदोलन को वापस लेने का ऐलान करते हैं तो राकेश टिकैत और उनके समर्थकों का क्या रवैया रहेगा। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या ज्वाइन नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, ज्वाइन भी कर सकते हैं। साथ में लगे बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।